नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, इस वीडियो में अपन देखने वाले हैं जो SSC Delhi police constable का 8 दिसंबर को Third Shift में एग्जाम हुआ है। तो Third Shift में पूछे गए 50 में से 41 जीके के सवाल, साथ ही साथ कंप्यूटर के सभी 10 क्वेश्चन इस वीडियो में कवर होने वाले हैं। ये सभी क्वेश्चन 100% रियल और ऑथेंटिक है और एक्स्ट्रा फैक्ट्स ही देखने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक करते हुए कंटिन्यू कीजिए। इसकी pdf file आपको 8 दिसंबर के तीनों शिफ्टों की pdf file जल्दी Telegram Channel पर मिल जाएगी, तो आपको Telegram Channel है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक से ज्वाइन कर लेना है। बाकी इन सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने ये सभी रियल क्वेश्चन है वो टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। आप भी अपने शिफ्ट में पूछे गए सवाल टेलीग्राम पर भेज सकते हो। इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना होगा। वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूँ, अनअकैडमी आपके लिए लेके आया है इंडिया के बेस्ट जो मैथ टीचर हैं Abhinay Sharma सर की ये फ्री मॉक टेस्ट है। ये आपके Quantitative Aptitude के मॉक टेस्ट कंटिन्यू हो रहे हैं। 13 दिसंबर को दो मॉक टेस्ट होंगे, प्रत्येक मॉक टेस्ट में 25 क्वेश्चंस। तो ये सेट फर्स्ट आपके 10 एम, सेट सेकंड 4 पी एम। इसी प्रकार 27 दिसंबर को भी दो मॉक टेस्ट, जिसका एनालिसिस है वो next day Abhinay Sharma sir की जो 6 पी एम पर special class आती है वहाँ पर आप फ्रीली देख सकते हो। और यदि आप अनअकैडमी पर न्यू हो तो TTGK coupon code apply करना और प्लस सब्सक्रिप्शन में आप 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो। तो इन सभी फ्री मॉक टेस्ट के लिए एनरोलमेंट करने के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जरूर एनरोल कर लेना है। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं। तृतीय शिफ्ट में पूछे गए ये सभी जीके प्लस Computer questions, इनका क्या एग्जैक्ट आंसर रहने वाला। पहला सवाल देखिएगा, रजिया सुल्तान कब दिल्ली की गद्दी पर बैठी थी? तो इनका राज्याभिषेक हुआ था 10 नवंबर 1236 को। तो इनका शासनकाल 1236 से 1240 तक रजिया सुल्तान है वो दिल्ली की गद्दी पर ही बैठी थी और ये इल्तुतमिश की पुत्री थी रजिया सुल्तान। प्रथम मुगल बादशाह जिन्होंने दक्षिण भारत में आक्रमण किया औरंगजेब करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, पंचायतन शैली क्या है? तो ये मंदिर रचना शैली है और इस रचना में चारों कोनों पर सहायक मंदिर और मध्य में मुख्य मंदिर होता है, तो मंदिर रचना की शैली हो जाएगी पंचायतन। अगला सवाल, वैज्ञानिक जे ई पुरकिंजे ने किसकी खोज की है? तो जीव द्रव्य जो प्रोटोप्लाज्म है कोशिका का, तो कोशिका में जो जैविक पदार्थ को जीव द्रव्य है उसका नाम दिया है पुरकिंजे ने अठारह सौ उनतालीस में। अगला सवाल देखिए, पचपदरा झील कौन से राज्य में है? तो राजस्थान के बाड़मेर जिले में है पचपद, ये आपकी पचपदरा झील। मूसी नदी कौन सी नदी की सहायक नदी है? तो मूसी नदी की बात करें तो ये आपकी कृष्णा नदी की सहायक नदी है। मूसी नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी है जो भारत के तेलंगाना राज्य में बहती है और हैदराबाद सिटी मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला सवाल, बकिंघम नहर किन स्थानों के बीच स्थित है? तो किन को कनेक्ट करती है बकिंघम नहर है? तो ये विजयवाड़ा को विल्लुपुरम, विजयवाड़ा जो तमिलनाडु में है, सॉरी आंध्र प्रदेश में है, और तमिलनाडु के विल्लुपुरम जिले के बीच कनेक्ट करती है बकिंघम नहर है। विजयवाड़ा से विल्लुपुरम छः चार सौ बीस किलोमीटर लंबी खारे पानी की नोहवान नहर है। H D F C bank के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन हैं जो 26 अक्टूबर 2020 को रिटायर हुए हैं? एग्जैक्ट ये सवाल पूछा गया था, 26 अक्टूबर 2020 को रिटायर हुए H D F के सीईओ, ये अब भारत के सबसे लंबे कार्यकाल तक सीईओ रह चुके हैं। Longest serving bank chief executive officer Aditya Puri हो जाएंगे। और वर्तमान में एचडीएफसी बैंक के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है? तो वो है शशिधर जगदीशन, ये 27 अक्टूबर से। राज्यसभा के जून 2020 तक आपको पूछा है कौन चेयरमैन है, तो राज्यसभा के चेयरमैन हो जाएंगे आपके वेंकैया नायडू, जो उपराष्ट्रपति होते हैं वही राज्य राज्यसभा के चेयरमैन। और डिप्टी चेयरमैन कौन है? तो ये आपकी पूछा हुआ सवाल है, हरिवंश नारायण सिंह है डिप्टी चेयरमैन। अगला सवाल देखिए, पादशाह नामा के रचयिता अब्दुल हमीद लाहौरी किस मुगल बादशाह के समकालीन थे? तो जो पादशाह नामा उनके रचयिता हैं अब्दुल हमीद लाहौरी, ये थे शाहजहां के सरकारी इतिहासकार, तो शाहजहां के समकालीन थे। और ये जो आपके पादशाह नाम कृति हैं इसमें शाहजहां के शासन के 20 वर्षों के इतिहास का उल्लेख मिलता है। इल्तुतमिश के किसी व्यक्ति का नाम दिया गया था जिसके लिए पूछा था कि ये क्या है, योद्धा, शास्त्री, सूफी संत। आप कमेंट करके बताना वो कौन था इल्तुतमिश के काल का शासनकाल में कौन सा व्यक्ति था। अगला सवाल देखिए, स्टुअर्ट ब्रॉड कौन से देश के क्रिकेटर है? तो क्रिकेटर से प्रत्येक शिफ्ट में सवाल आ रहे हैं कौन सा क्रिकेटर किस देश से है, तो स्टुअर्ट ब्रॉड इंग्लैंड से हैं। एक और आपके क्रिकेटर का पूछा गया है रोस्टन चेज है, ये कौन से देश के क्रिकेटर है? तो ये वेस्ट इंडीज के हैं। महाजनपद काल में उज्जैन किसकी राजधानी थी? तो अवंती की। महाजनपद सोलह महाजनपद हैं, उसमें उज्जैन है, ये अवंती की राजधानी थी। और बाकी मैं बात करूं सोलह महाजनपद और उनकी राजधानी आप देख सकते हो। जो महाजनपद काशी है, राजधानी वाराणसी, कौशल, श्रावस्ती, अंग, चंपा, चेदी, शक्तिमती, वत्स, कौशाम्बी, कुरु, इंद्रप्रस्थ हैं। और वज्जी का आपके पूछा हुआ सवाल है एसएससी सीपीओ में, तो उसकी राजधानी वैशाली। तो ये सभी आपको याद में रखना है। सामंत शब्द से क्या तात्पर्य है? तो जमींदार, जो राजा को कर देने वाला अधिकार योगी, अधिकार भोगी भू प्रमुख है। राजा और किसानों के मध्य जो बिचौलिया रहता है, जमींदार जो उनको कर वगैरह देता है, ये हो जाएगा सामंत। सातवीं अनुसूची के विषय इनमें से नहीं है, तो ऑप्शन आधारित है, क्या विषय थे आप कमेंट करके बता सकते हो जिन भी कैंडिडेट का Third Shift में एग्जाम था। बाकी मैं सातवीं अनुसूची की बात करूं तो इसमें राज्य और संघ के मध्य के अधिकारों का उल्लेख मिलता है, जिसमें संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची और अलग अलग उसमें विषय हैं। अगला सवाल देखिए, चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा कौन से अनुच्छेद को निरसन जो हटाया गया है, वो आर्टिकल 31 और 19 एफ है, जिसमें आपकी संपत्ति का अधिकार का उल्लेख मिलता था। अनुच्छेद 19 एफ में दिया गया संपत्ति का अधिकार है जो आर्टिकल 31 और 19 एफ में, वो चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के तहत हटा दिया गया है। अब ये एक विधिक अधिकार है आर्टिकल 300 ए में वर्णित। हल्दी में क्षारीय द्रव मिलाने पर उसका रंग कैसा हो जाता है? तो मैं बात करूं टर्मेरिक की, तो ये उसका रंग यदि उसमें एसिड मिला जाए तो येलो रहेगा, और यदि यहाँ पर इसका बेस है क्षार के साथ ये ब्राइट रेड हो जाती है, हल्दी एसिड के साथ येलो है जो कि उसका कलर है। रबर उत्पादक सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो केरल। केरल में रबर का सबसे अधिक उत्पादन होता है, फिर तमिलनाडु और कर्नाटक। समुद्रगुप्त ने जो सिक्के चलाए थे उन पर कौन सा वाद्य यंत्र उकेरा गया था, प्रयुक्त था? तो समुद्रगुप्त ने जो सिक्के चलाए थे उस पर वाद्य यंत्र था, वीणा बजाते हुए दिखाया गया था। अगला सवाल देखिए, वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में भारत की रैंक पूछी है, तो वैश्विक प्रतिस्पर्धा जो सूचकांक है उसमें भारत की रैंक है 43, यानी आपकी तियालीसवीं रैंक है। ये आईएमडी वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स की बात हो रही है, तो भारत की रैंक कितनी है? 43, 43। और प्रथम रैंक है सिंगापुर की। आईएमडी का मतलब इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट है, तो इनके द्वारा ये इंडेक्स जारी किया गया है। और यदि मैं बात करूं वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक, ये अलग हैं और ये दोनों अलग अलग हैं। तो 2020 के वैश्विक प्रतिभा वाले जो सूचकांक है उसमें भारत की रैंक है 72 और इसमें है 43। भारत की वैश्विक नवाचार सूचकांक में रैंक, तो यहाँ पर इंडेक्स से दो सवाल आया, एक तो ये आपकी प्रतिस्पर्धा वाला तैंतालीसवीं और एक आया है आपकी नवाचार जो कल भी आया था, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 में भारत की रैंक है अड़तालीसवीं। अभिनव बिंद्रा ने ओलंपिक में गोल्ड मेडल कब जीता है? तो इंडिविजुअल में प्रथम गोल्ड मेडल जीतने वाले हैं अभिनव बिंद्रा। 2008 के बीजिंग ओलंपिक में इन्होंने गोल्ड जीता था और इन्होंने 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में ये गोल्ड मेडल जीता है समर ओलंपिक जो बीजिंग में हुआ था। नेक्स्ट वन देखिए आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका है उसका प्रयोग है वो किस में किया जाता है, किसके उपचार के हेतु, इस प्रकार एग्जैक्ट क्या सवाल था आप कमेंट करके बताना। बाकी जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका है उसका उपयोग वैसे ये लीवर है उसके ट्रीटमेंट में होता है और ये प्रोटीन कोशिका के बाहर भेजने के लिए काम में आता है। अंतःप्रद्रव्यी जालिका में राइबोसोम वगैरह जो प्रोटीन का काम करते हैं। प्रोटेम स्पीकर के बारे में सही स्टेटमेंट आपको पूछा था, तो क्या स्टेटमेंट है आप कमेंट करके बताना। बाकी मैं प्रोटेम स्पीकर की बात करूं तो इनकी नियुक्ति है वो गवर्नर के द्वारा, राज्यपाल के द्वारा की जाती है और नियुक्ति आमतौर पर तब तक के लिए होती है जब तक विधानसभा अपना स्थायी अध्यक्ष, एक तरीके से अस्थायी अध्यक्ष है प्रोटेम स्पीकर, और ये नवनिर्वाचित जो विधायक हैं उनको शपथ पत्र ग्रहण कराने के लिए प्रोटेम स्पीकर की राज्यपाल के द्वारा नियुक्ति की जाती है। प्रोटेम का जो एक लेटिन शब्द है प्रो टेम्पोर, मतलब हो जाएगा कुछ समय के लिए। और आमतौर पर जो प्रोटेम स्पीकर है वो सीनियर मोस्ट विधायक यानी जो सबसे ज़्यादा बार चुनकर आए हैं, चुनाव जीत कर आए हैं, और ये प्रोटेम स्पीकर उनकी लिस्ट भेजी जाती है सचिवालय के द्वारा और फिर राज्यपाल को विशेषाधिकार रहता है कि वो किन को सिलेक्ट करें। ज़रूरी नहीं है कि सबसे ज़्यादा बार जीत कर आए हुए उनको करें, लेकिन एक उस लिस्ट में ये शामिल रहते हैं। अगला सवाल देखिए, कौन सा मौलिक कर्तव्य है? तो जो 11 मौलिक कर्तव्य हैं आपको याद में रखना है, जो भी ऑप्शन में था करेक्ट करना था। मौलिक कर्तव्य की बात करूं तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत ऐड हुआ है संविधान में, और ये भाग चार क के अनुच्छेद इक्यावन क के तहत वर्णित है। ग्यारह मौलिक कर्तव्य आप देख लीजिएगा कि प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि वो संविधान का पालन करें, उनके आदर्शों, राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें, स्वतंत्रता के लिए हमारी राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखें, भारत की प्रभुता, एकता, अखंडता की रक्षा और अक्षुण्ण रखें, देश की रक्षा करें, भारत के सभी लोगों की समरसता और सम्मान, भारतत्व की भावना का निर्माण करें, हमारी सामाजिक संस्कृति का महत्व समझें, उनका निर्माण करें, प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा, संवर्धन, वैज्ञानिक दृष्टिकोण है, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें, व्यक्तिगत एवं सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कृष्ट के लिए बढ़ने का सतत प्रयास करें। और जो अंतिम आपके एट्टी सिक्स अमेंडमेंट के तहत ऐड हुआ है, जो शिक्षा वाला कि छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों हेतु प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना, ये भी हो गया है कर्तव्य। अगला देखिए, अशोक स्तंभ से संबंधित आपकी गलत यहाँ पे असत्य पूछा था, उसमें एक ऑप्शन ये भी था, Ashoka got inspiration from his father to build pillar. तो ये स्तंभ बनाने की उन्होंने जो प्रेरणा है अपने पिताजी से ली है, ये भी ऑप्शन तो ऑप्शन था जो कि शायद करेक्ट होना चाहिए। तो अशोक स्तंभ से एक सवाल आया है। अशोक ने विभिन्न भागों में कई स्तूप और स्तंभ बनाए हैं, जिसमें एक आपका सारनाथ का स्तंभ भी है, जहाँ पर राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय प्रतीक को अपनाया गया है वहाँ से। और ये आपके 250 ईस्वी में अशोक ने जो ये स्तंभ है वो बनाए थे। मुख्य पिलर्स में आपके सारनाथ है, सांची है, ये सभी अशोक स्तंभ हैं। अगला सवाल देखिए, player who did not get Olympic medal, ये आपके सवाल था। सानिया मिर्जा करेक्ट हो जाएगा, उनको ओलंपिक में अब तक कोई मेडल नहीं मिला है। विजय कुमार को, गगन नारंग को 2012 के लंदन ओलंपिक में ये मेडल मिल चुके हैं। How to avoid a climate disaster है, इस पुस्तक के ऑथर कौन है? तो बिल गेट्स हैं। How to avoid a climate disaster. Next one देखिए, लोहित नदी किसकी सहायक है? तो मूसी और लोहित दोनों ही सवाल पूछा गया है। लोहित है ये ब्रह्मपुत्र नदी की ट्राइब्यूटरी हो जाएगी। बेस्ट फीचर फिल्म एट, तो छियासठवें नेशनल फिल्म अवार्ड में बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड जो दिया गया है हेलारो को, वो किस भाषा से है ये पूछा गया, तो हेलारो है गुजराती भाषा की मूवी। अगला सवाल देखिए यहाँ पर largest camera trap wild life survey जो हुआ है, जो Guinness book of world record में भी नाम आया है, largest camera trap wild life survey है, ये भारत के किस किसके संरक्षण हेतु ये सर्वे हुआ? तो टाइगर के संरक्षण हेतु। अगला सवाल ये रिपीटेड है, मिएंडर वर्ड रिलेटेड टू, जो नदियां इस प्रकार टर्न करती हैं, ये जैसे कि नदी है 90 डिग्री जैसे कि टर्न कर रही है, तो इस प्रकार जो वक्र कर्व वाली जो नदियां रहती हैं उसे कहा जाता है मिएंडर। तो meander is where a river और स्ट्रीम मेक्स ए बेंड और कर्व जो बनाती है जनरली 90 डिग्री का, वो मिएंडर है। अगला सवाल, चीन का भारत में 2019-20 में कितना फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हुआ है? तो चाइना ने भारत में जो अब की बार है अट्ठाईस पॉइंट अड़तालीस परसेंटेज की कमी हुई है निवेश में, जो कि हुआ कितना 2019-20 के लिए, तो एक सौ तिरसठ पॉइंट सतहत्तर मिलियन डॉलर का सबसे ज़्यादा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किया गया है वो सिंगापुर के द्वारा हुआ है भारत में 2019-20 हेतु चौदह पॉइंट सड़सठ बिलियन का हुआ है, बिलियन डॉलर का हुआ है चौदह पॉइंट सड़सठ का, यहाँ पर एक सौ तिरसठ पॉइंट सतहत्तर मिलियन डॉलर का हुआ है चाइना का।
और बाकी मैं यहाँ पर बात करूँ चाइना के बाद आपके ये सिंगापुर है, सिंगापुर के बाद मॉरिशस का हुआ है सबसे ज़्यादा, जो कि यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद नीदरलैंड का है और फिर यूएस का है। तो ये सभी आपके फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में कौन सा सबसे आगे है, सिंगापुर है, चाइना का आपको पूछा है इसमें। राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2020 कितने बच्चों को दिया गया है? तो ये दिया गया है उनचास बच्चों को ये पुरस्कार 22 जनवरी 2020 को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्रदान किए गए हैं राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद के द्वारा। हड़प्पा सभ्यता के किस स्थान पर खेत के मैदान के साक्ष्य मिले हैं? सॉरी, खेल के मैदान के। तो खेल के मैदान के साक्ष्य मिला है धौलावीरा, जो पुरातात्विक स्थल गुजरात में है, वहां पर। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2004 में कहाँ आयोजित हुआ था? मतलब 2004 का पूछ लिया, जो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हुआ था पैंतीसवां इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, वो 2004 में हुआ था गोवा में। कहाँ पर? गोवा में। अगला सवाल देखिए, दिद्धा किस वंश की शासिका है? तो आपको दिद्धा का पूछा है तो ये है कश्मीर की पहली महिला शासिका। वंश का पूछा है तो हो जाएगी उत्पल वंश की शासिका रही है 980 से 1003 सी तक। और रानी दिद्दा का विवाह है वो क्षेमेंद्र गुप्त से हुआ था। उनका शासन का वृत्तांत कलहण की राज तरंगिणी में मिलता है। तो ये जो दिद्दा है कश्मीर की महिला शासिका उत्पल वंश की हो जाएगी और राजकुमारी थी ये लोहार वंश के इनके पिताजी। अगला सवाल देखिए, बाईस बीसवीं पशु गणना में पशुधन वृद्धि दर, जो 2018 में बीसवीं पशु गणना हुई है तो पशुधन में जो वृद्धि दर रही है वो पिछली पशु गणना 2012 की तुलना में 4.6 परसेंटेज है। टोटल आबादी कितनी है पशुधन की? तो 535.78 मिलियन है। और सबसे ज़्यादा वृद्धि है वो किस स्टेट की हुई है? आपकी बात पूछा हुआ सवाल एसएससी में, पश्चिम बंगाल में पशुओं की संख्या में सबसे अधिक तेईस परसेंटेज की वृद्धि, उसके बाद तेलंगाना में। और भारत में जो प्रथम पशु गणना हुई थी वो उन्नीस सौ उन्नीस बीस में हुई थी और स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ इक्यावन में, उसके बाद हर पाँचवें वर्ष बाद ये पशु गणना होती है। अगला सवाल, कंगारू कैसी आवाज़ निकालते हैं? तो च्रोटल हैं, ये मुंह दबाकर हंसना, इस प्रकार की आवाज़ ये निकालते हैं कंगारू। बाकी ऑप्शन क्या थे आप बताना। एक यहाँ पर एक अस्पष्ट डांस है, डांस से दो सवाल स्टूडेंट नहीं बता पा रहे हैं, आप कमेंट करके बताना क्या क्या सवाल थे डांस से। तो ये एग्जैक्ट क्या सवाल था, कुरी कुत्थु डांस ऐसे कुछ करके था, तो आप कमेंट करके बताना उसका क्या आंसर होगा, एग्जैक्ट क्या सवाल था। अब कंप्यूटर के जो दस सवाल पूछे गए हैं लगभग ये सभी सवाल मिल चुके हैं। तो देखिए कि यहाँ पर एम एस वर्ड में न्यू डॉक्यूमेंट ओपन करने की शॉर्टकट की है, तो कंट्रोल एन के साथ आप न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट कीजिए, ओ के साथ पहले से सेव डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकते हो, control O. M S Excel में सेल को एडिट मोड के लिए शॉर्टकट की, शॉर्टकट की का पूछा है तो फंक्शन की से आप एफ टू प्रेस कीजिए, वो कोई भी सेल है वो एक्टिव हो जाएगी, एडिट करने के लिए उसमें डाटा एंटर कर सकते हो। या फिर यदि माउस का ऑप्शन में था तो माउस डबल लेफ्ट क्लिक करने पर वो एडिट मोड में चली जाएगी।
सेल में कलर का ऑप्शन आपको पूछा था तो होम टैब में आप जाइएगा, वहाँ पर फील कलर रहेगा या फिर अल्ट के साथ एच शॉर्टकट की से भी कर सकते हो। यहाँ पर एक फॉर्मूले का सवाल है जो मोड से पूछ लिया है। तो मोड में आपके क्या होता है, जैसे कि 11 दे रखा है, तीन दे रखा है, इसका मतलब हुआ है 11 में तीन का भाग देना है, जो शेषफल रहेगा वही इसका आंसर रहेगा। तो 11 में तीन का भाग दीजिए, कितनी बार गया, ये आपके आ गया तीन बार गया, नौ आ गया। अब शेषफल कितना रहा, आप कहेंगे दो रहा शेषफल, रिमाइंडर जो भी बचेगा मोड में वो आंसर रहता है, तो दो इसमें रिमाइंडर हो जाएगा। अगला सवाल फुल फॉर्म ऑफ यूआरएल यानी यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। बहुत से कैंडिडेट यहाँ पर यूनिवर्सल करके गलत कर देते हैं, तो यूनिफॉर्म है ये। In M S M S Word में कलर ए सिंगल वर्ड, तो एक सिंगल वर्ड को कलर देना या फिर फॉन्ट ऑप्शन है वो किस टैब में, तो ये होम टैब में रहते हैं सभी। एम एस वर्ड में प्रिंट का विकल्प किस टैब में है, तो ऑफिस बटन में है। Print, open, save, save as, ये सभी ऑफिस बटन रहता है जो सबसे टॉप में लेफ्ट साइड में। अगला सवाल देखिए, कौन सा सॉफ्टवेयर वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर नहीं है, ये ऑप्शन दिए गए थे, एम एस एक्सेल करेक्ट हो जाएगा। वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में एम एस वर्ड है, वर्ड पेड है, नोट पेड है, और ये सभी आपके वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो गया, वर्ड परफेक्ट भी है विंडोज़ ओनली में, एप्पल वर्क्स है, ओपन ऑफिस है, एम एस एक्सेल नहीं इसमें। कौन सा ईमेल में प्रयुक्त होने वाला संकेत है, तो एट द रेट हो जाएगा ईमेल में प्रयुक्त होने वाला संकेत। एम एस एक्सेल में जूम का ऑप्शन कहाँ पर आता है, तो जूम का ऑप्शन आपके नीचे जो विकल्प दिए गए थे ना, ऑप्शन थे सवाल में, उसमें दिया गया था बॉटम राइट साइड, जो करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर ये एम एस एक्सेल है तो राइट साइड में ये वाला और बॉटम में रहता है, जो हॉरिजेंटल स्क्रॉल बार है उसके नीचे और जो स्टेटस बार है उसके राइट साइड में। ओके, तो यहाँ पर कंप्यूटर के 10 सवाल हो गए हैं, बाकी जीके के 50 में से 41 Third Shift के सवाल कवर हो चुके हैं। मिलते हैं आज के फर्स्ट शिफ्ट के वीडियो के साथ। धन्यवाद।